सरिस्का के जंगल में रविवार देर रात पहाड़ियों तक आग फैल गई। सूचना मिलने पर वन विभाग की टीम देर रात तक पहाड़ों पर रही और फायर लाइन की मदद से आग पर काबू पाने का प्रयास किया गया। अधिकारियों ने बताया कि रात भर आग जंगल के करीब 50 हेक्टेयर में फैल गई। अभी भी कुछ हिस्सों में आग लगी है, इसे बुझाने का प्रयास किया जा रहा है। सूचना मिलने पर क्षेत्र के निदेशक आर एन मीणा व डीएफओ सुदर्शन शर्मा भी मौके पर पहुँचे। वन विभाग के अधिकारियों के अनुसार सरिस्का की अकबरपुर रेंज के बालेटा, पृथ्वीपुरा व कटी घाटी के जंगल में रविवार शाम को अचानक आग लग गई। आग देर शाम के बाद बढ़ती चली गई। रात होने पर दूर से आग की लपटें नजर आने लगी। ग्रामीणों ने इसकी सूचना अजबगढ़ रेंजर को दी। इसके बाद ग्रामीण और वन विभाग के कर्मचारियों ने फायर लाइन बनाकर आग पर काबू पाने का प्रयास किया, लेकिन सुबह तक जंगल के दूसरे हिस्से में आग फैल चुकी थी। पेड़ की गीली पत्तियों व टहनियों की मदद से भी आग पर काबू पाने का प्रयास सोमवार सुबह तक चलता रहा। फायर लाइन से आग पर काबू। जंगल में लगी आग को फायर ब्रिगेड से नहीं बुझाया जा सकता। जंगल में पहाड़ पर उबड़ खाबड़ रास्तों तक पहुंचना भी मुश्किल है। ऐसे में फायर लाइन की मदद से ही आग पर काबू पाया जा सकता है। इसमें ऐसी लाइन बनाई जाती है जिससे आग लगने की संभावना वाली घास, टहनियों, सूखी पत्तियों आदि को हटा दिया जाता है। उस जगह गीली टहनियाँ, हरी पत्तियाँ आदि बिछा दी जाती हैं, इससे आग आगे नहीं बढ़ती। सुबह फायर लाइन बनाने के लिए 30 से 40 वन कर्मियों ने ग्रामीणों के सहयोग से मशक्कत की। असल में सरिस्का का घना जंगल है। आग लगने की शुरुआत कहां से हुई यह पता नहीं चला। जब आग काफी फैल गई तब लपटों से उसकी जानकारी मिली। शाम होने पर आग की लपटें दिखने लगी। गर्मियों में जंगल में आग लगने की ज्यादा घटनाएं होती हैं।